नमस्ते साथियों, आशा करता हूँ आप और आपका पूरा परिवार स्वस्थ होगा और कोरोना की इस महामारी से आप लोग बचे होंगे। टिटौली, tower और ट्रोल, ये तीन शब्द बड़ी तेज़ी के साथ वायरल हो रहे हैं। टिटौली को ट्रोल किया जा रहा है tower के नाम पर। उसकी सच्चाई क्या है, उससे आपको रूबरू करवाने के लिए, जानकारी देने के लिए, उसके बारे में बताने के लिए मैं आज उपस्थित हुआ हूं ताकि भ्रम को दूर किया जा सके। और मुझे बड़े दुखी मन से कहना पड़ रहा है कि हमारे बहुत सम्मानित कुछ साथी वो भी कहीं ना कहीं बिना पूरी जानकारी के या भावुकता में इन बातों को आगे भेज रहे हैं। harsh chhikaraa जी जो बहुत सम्मानित साथी हैं और बहुत आंदोलनात्मक स्वरूप में रहते हैं, उनकी भी एक पोस्ट मैंने देखी, उनकी एक पोस्ट आई जिसमें उन्होंने टिटौली Tower के बारे में लिखा हुआ है। और एक दीपक फौजी हैं, वो भी एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं, उन्होंने भी इसी तरह का एक लाइव आकर के कोई टिटौली के बारे में बयान दिया और उन्होंने कहा कि टिटौली में इसके कनेक्शन काट दिए गए हैं, रेंज उसकी रेडिएशन कम कर दी गई है और पिछले तीन चार दिन से कोई मौत नहीं हो रही। और एक ऐसे ही कोई किसान नेता ने भी इसी तरह का कोई किसी साथी को खड़ा करके बयान दिलवाया है। साथियों, थोड़ा सा और ज़्यादा समझने की ज़रूरत है और मैं निवेदन करूंगा, जब तक किसी बात की तथ्यों सहित पूरी जानकारी ना हो तो कम से कम इस सोशल मीडिया में उस बात को ना फेंका जाए। सच्चाई ये है कि आज तक tower के पास न तो कोई टीम गई है, न ही tower के कनेक्शन काटे गए हैं। आप, मैं अभी आपको ये वीडियो दिखा रहा हूँ, आप इस वीडियो में उस परिवार के दो व्यक्ति हैं, वो दोनों बता रहे हैं कि आज तक इस tower को देखने के लिए कोई नहीं आया है।
हाँ जी, आपका नाम क्या है?
नरेश।
ये tower आपके यहीं पर है?
हाँ।
तो ये बता रहे हैं कि बंद कर दिया, चार दिन पहले आए थे और उन्होंने बंद करवा गया, ऐसा कुछ है?
बंद बंद चालू है यो।
अच्छा जी, ठीक है जी।
जा ना इसको ऊपर नीचे चढ़ के देखा।
अच्छा, नहीं, जैसे वीडियो आ रही है बार बार कि उन्होंने फाइव जी बंद कर दिया, ऐसा कुछ है आपका?
कहीं आगे से बंद हुआ तो हुआ है, नहीं तो इस यहाँ आके कुछ भी नहीं किया है।
यहाँ आके कोई। ठीक है जी भाई जी, धन्यवाद।
और कोई किसी ने इस tower में से कोई कनेक्शन नहीं काटा है, बाहर से ही कुछ कम किया हो तो एक अलग बात है। दूसरी बात है, सोशल मीडिया पर यह चल रहा है कि तीन दिन से टिटौली में कोई डेथ नहीं हो रही है। मैं दोबारा से कह रहा हूँ, बड़े दुखी मन से, कल भी तीन देहांत हमारे इस गांव में हुए हैं और दो व्यक्ति जिनकी कोरोना की पुष्टि हुई है उनका देहांत हुआ है। उससे पहले दिन भी दो व्यक्तियों का देहांत हुआ, उससे पहले एक और व्यक्ति का देहांत हुआ है, उससे पहले दिन दो व्यक्तियों का देहांत हुआ है। तो ये मौत का सिलसिला आज भी टिटौली में जारी है। हालांकि लोग बहुत सावधान हैं। एक दिन वो भी था जब नौ या दस चिताएं एक साथ इस गांव में जली तो लोग सहमे हुए थे, डरे हुए थे। लोग सावधान हुए। प्रशासन का भी मैं इस मामले में कहना चाहूँगा कि उन्होंने लोगों के टेस्ट करवाने के लिए वो लोग आगे आए। हालांकि कोविड केयर सेंटर के नाम पर तो सिर्फ लिखा पढ़ी गई है या लिपा पोती की गई है, आज तक कोविड केयर सेंटर में कोई डॉक्टर इस रूप में उपलब्ध नहीं है। यदि किसी व्यक्ति को ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़े तो उनको ऑक्सीजन मिल जाए। उनको आज भी कहीं ना कहीं पीजीआई की तरफ मुँह करना पड़ता है या सिविल हॉस्पिटल की तरफ मुँह करना पड़ता है, और जब उनको वहाँ से कुछ मदद नहीं मिलती है तो वो प्राइवेट हॉस्पिटलों की तरफ भागते हैं। ये स्थिति है आज की गाँव की। तो ये निवेदन है, मैं कोई फाइव जी के आने ना आने का विरोध नहीं कर रहा हूँ। मैं चाहता हूँ प्रशासन इसकी वेरिफिकेशन करवाए और यदि रेडिएशन से ये समस्या हो रही है तो कड़ी से कड़ी और सख्त से सख्त कार्रवाई इन tower के लोगों के जो संचालक हैं उनके ऊपर होनी चाहिए। लेकिन वर्तमान समय में बहुत ज़्यादा सजग और सावधान रहने की आवश्यकता है। जिस प्रकार का माहौल क्रिएट किया जा रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि tower के भ्रम में हम दवाइयाँ लेना छोड़ दें, सोशल डिस्टेंसिंग को छोड़ दें, दोबारा से हुक्कों के ऊपर या ताश के ऊपर इकट्ठे बैठ करके फिर झुंड बना करके रहना शुरू कर दें या बड़ी गैदरिंग इकट्ठी करना शुरू कर दें। इन चीज़ों से बचना है। हमारा गाँव निश्चित रूप से पहले की स्थिति से उभरा है और उसको बिल्कुल ठीक होने तक हमें आगे आगे ही आगे बढ़ना, बढ़ते हुए जाना है। तो सजग रहना है, सावधान रहना है। और गांव की वर्तमान स्थिति ये है, कुछ साथी कह रहे हैं कि tower की वजह से पैंसठ या सत्तर लोग मर गए, लेकिन मेरे गांव में कल तक चवालीस लोग थे और तीन लोग कल, यही सैंतालीस के आसपास हमारे इस गांव के लोगों का देहांत हुआ है। उसमें से कोरोना से भी हैं और कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको तीन चार दिन बुखार रहा और वो अचानक चले गए, कुछ की स्वाभाविक मृत्यु भी हुई होगी। तो इन परिस्थितियों को देखते हुए सोशल मीडिया के जो वॉरियर्स हैं उनसे मेरा निवेदन है, कृपया टिटौली के बारे में कोई भी जानकारी अपडेट करने से पहले गांव के किसी भी जिम्मेदार व्यक्ति से आप जानकारी ज़रूर ले लें, चाहे गांव के सरपंच से बात करें या जो आजकल ग्राम पंचायत के प्रशासनिक अधिकारी हैं बीडीओ, उनसे जानकारी लें और उसके बाद फिर आप अपने किसी भी पोस्ट को सोशल मीडिया के ऊपर शेयर कीजिए। मैं खास करके निवेदन करूंगा भाई harsh chhikaraa जी से, दीपक फौजी जी से कि आप आएँ और दोबारा से अपडेट करें अपनी इस पोस्ट को कि अभी टिटौली में इस तरह की कोई बात नहीं है जो आपके माध्यम से कही गई है। हो सकता है आपने भी कहीं ना कहीं उसको सोशल मीडिया से सुना होगा या देखा होगा। आप गांव में आकर के गांव की स्थिति का जायज़ा लेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। साथियों, बचे रहें, सुरक्षित रहें और कोरोना के इस दौर में जितना हम संभलें प्रयास करें अपने साथियों को भी संभाल करके रखें। धन्यवाद, नमस्ते।
साथियों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।